Sukhoda Mithu YouTube channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में देखेंगे PFMS यानी पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम पे कैसे कोई स्कीम का टोटल कितना अमाउंट यानी टोटल कितना अलॉटमेंट यानी टोटल कितना लिमिट आपको दिया हुआ, ठीक है, और टोटल कितना खर्चे आपने किया। ये पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम में कोई स्कीम पे टोटल लिमिट और total expenditure कैसे कोई फाइनेंशियल ईयर में कैसे आप देखेंगे। दोस्तों एकदम शुरू से मैं दिखाना चाहूँगा, कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। मैं अभी गूगल क्रोम में हूँ, ठीक है। यहाँ पे PFMS लिख करके सर्च कीजिए, ठीक है। मैं PFMS लिख करके सर्च किया। सर्च करने के बाद देखिए P F M S dot nic dot in ये वाला जो लिंक है इसका पर मैं क्लिक किया। क्लिक करने के बाद देखिए लॉगिन वाला पेज आ जाएगी आपके सामने, यहाँ से लॉगिन करना पड़ेगा। दोस्तों मैं डाटा ऑपरेटर का लॉगिन में लॉगिन करके ये रिपोर्ट जनरेट करके आपको दिखाऊंगा। डाटा ऑपरेटर का जो आईडी और पासवर्ड और जो वर्ड वेरिफिकेशन वो सही तरीक़ा से आपको देना पड़ेगा। कभी-कभी वर्ड वेरिफिकेशन में गलती हो जाने पर लॉगिन नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो देखिए मैं सब कुछ दे दिया। देने के बाद देखिए यहाँ पे जो कैरेक्टर था उस पर कुछ गलती आ गया था, इसलिए लॉगिन नहीं हो पाया। दूसरा बार मैंने ट्राई किया और हो गया। डाटा ऑपरेटर का लॉगिन में ही मैं हूँ। अभी देखिए रिपोर्ट में जाना है, ठीक है। रिपोर्ट में मैं क्लिक किया। क्लिक करने के बाद देखिए ये वाला पेज आपके सामने आ जाएगी। इसके बाद S N A, S N A की बात देखिए S N A zero two वाला जो ऑप्शन है, सेकंड वाला S N A zero two agency statement on allocation of fund and expenditure, इसका पर मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद देखिए काम हो रही है, ऐसा वाला पेज आपके सामने आ जाएगी। यह फिनेंशियल ईयर आपको सेट करना पड़ेगा, ठीक है। अभी तो 2023-24 चल रहा है। मान लीजिए आपको पिछला फिनेंशियल, पिछले फिनेंशियल ईयर का ज़रूरत है, तो मैं अभी 2022-23 फाइनेंशियल ईयर सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। आपका जो ज़रूरत है वो सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो इसके बाद कंट्रोलर, कंट्रोलर है zero four seven women and child development, वो मैंने सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद देखिए, इसके बाद एक ग्रांट नंबर जो है, ठीक है, सीरियली जाना पड़ेगा। ग्रांट नंबर जो है वो है one zero one ministry of women and child development, ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना पड़ेगा। दोस्तों देखिए यहाँ पे काम हो रहा है, ठीक है। ये काम पूरा होने पर सेकंड ऑप्शन में जाना है, ठीक है। तो अब जाना है स्टेट नेम पर। देखिए स्टेट नेम यहाँ पे ऑलरेडी सिलेक्टेड है, इस पे दूसरा कोई स्टेट आप सिलेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि ये जो ऑफिस है ये वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट का अंडर है, ठीक है। इसके बाद स्कीम नेम जो है इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए स्कीम जो है आईसीडीएस के लिए जो है Saksham Anganwadi Poshan umbrella of ICDS Anganwadi service, आपकी ऑफिस के लिए दूसरा हो सकता है, वो आपको ढूंढना पड़ेगा यहाँ पे क्या है, ठीक है। अभी तो मैं women and child development department का हूँ तो इसलिए यही सब ढूंढ रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद देखिए लिंक्ड स्कीम जो है, आपका जो डिपार्टमेंट है उसी पे जो लिंक्ड स्कीम है वो आपको ढूंढना पड़ेगा। देखिए सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन वाला जो है डब्ल्यू बी वन फिफ्टी फाइव, ये वाला जो ऑप्शन है इसको मैं सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे देखिए काम हो गया। इसके बाद एलोकेटिंग अथॉरिटी जो है देखिए पेरेंट एजेंसी है तो वो ठीक है, दूसरा कोई ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलेगा। इसके बाद देखिए एलोकेशन एजेंसी जो है director of ICDS West Bengal, ये वाला ही है, एक ही है, तो दूसरा होने पे सिलेक्ट करना चाहिए, एक ही है इसलिए सिलेक्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है। इसके बाद देखिए चाइल्ड एजेंसी जो है ये वाला जो कोड है इसको ढूंढना पड़ेगा ये ऑल से, ठीक है। तो चाइल्ड एजेंसी से ढूंढना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे मैं क्लिक कर लिया, करने के बाद इस ऑफिस को ढूंढना पड़ेगा। तो इस ऑफिस कहाँ है देखिए ढूंढना पड़ेगा, आपको भी ढूंढना पड़ेगा आपका ऑफिस जो है, ठीक है, कंसर्न डिपार्टमेंट के लिए। देखिए यह मिल गया, ठीक है। तो ये जो ऊपर वाला ठीक है, ये मैं सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे व्यू रिपोर्ट पे क्लिक करना है। थोड़ा वक्त लगेगी क्योंकि ये काम प्रोसेसिंग होने का थोड़ा वक्त चाहिए, ठीक है। तो देखिए प्रोसेसिंग अभी हो रही है, ये मिल गया। तो अब देखिए यहाँ पे देखिए फिनेंशियल ईयर 2022-23 के लिए जो इस ऑफिस के लिए जो टोटल अमाउंट लिमिट जो है रिसीव्ड हुआ वो ये अमाउंट है, ठीक है। और देखिए कौन सा वाला स्कीम पे, स्कीम पे यहाँ पे दिखा रहा है इस स्कीम पे इतना, ठीक है। और total expenditure यहाँ पे दिखा रहा है इतना, ठीक है। और अनस्पेंड यानी आपकी उस फिनेंशियल ईयर में उस स्कीम पे इतना अमाउंट अनस्पेंड रह गया था, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीका से कोई भी स्कीम कोई भी डिपार्टमेंट का PFMS में होना चाहिए, ज़रूरी है PFMS system में। तो कोई भी स्कीम का आप इस तरीका से total expenditure total allotment आप ढूंढ सकते हैं, ठीक है। कोई भी स्कीम का, कोई भी स्कीम का आप इस तरीका से ढूंढ सकते हैं। तो स्कीम सिर्फ आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, दूसरा कोई और सब कुछ एक ही रहेगी, ठीक है। तो इस तरीका से हम टोटल लिमिट और total allotment आप देख सकते हैं और उसका उसी स्कीम पे कितना खर्चा टोटल हुआ और टोटल अनस्पेंड कितना है वो भी हम इस तरीके से देख सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ, और चैनल में नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को टच कर लीजिए, ठीक है।